नमस्ते राधी राधी हेलो अब्रीवन वेल्कम तो आवर चैनल बायोवर्स दे यूनिवर्स आप बायोजी तो जैसा कि आप सब को पता है कि मैं आपको बीस्दी फिफ्ट सेमिस्ट का जुलोजी का स्लेब्स पढ़ा रही हूं पेपर का नाम है आपके नॉन कॉर्डेट एक सबाइब्स आपके दो सब्सक्राइब सक्राइब कर देण तकी उन पहुत सारे नवीके बच्छोंगे यह हैं और कि अधियों सब्सक्राइब कर दिज्याव कि उसको कि नहीं भी उस्कों नाने चैनल को निन यूनिवर्सिटीज के एक्साम नहीं हुए हैं तो मैंने सुचा आपको लेक्चर्स प्रोवाइड कर दिये जाएं इसके बाद फर्स्ट आफ जैन से आपको सिख्त सेमेस्टर के जलोजी और व्डशक रीक्शर्स मिलेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं बात करें crappy की तो तर्म là part kia है ये इंक्ल you करता है यह इन के वाउड्क को डक्स को टर्की और पिजन रहे सारे जो बिर्ड्स हैं इसमें यह सभी आ है थीक है लेकिन more oftenly सबसे जादी यूज होता है वो किसके लिए होता है फॉल की लिए उस होता है ठीक है उनके एक्सको बढ़ियां से प्रोटक्ट करने के लिए इन सब जी जो के लिए होता है ठीक है आगे बात करें अगर हम 一ए फार्मिंग है तो पोल्टरी कि एाग मीट को और अच्छ की ISALK करना मार्केटिंग में बीच ना ठीक है सेल करना पॉल्ट्री एक्विप्मेंट को और शारी चीज़ों को ठीक है बात करते हैं इसके सक्सेस्फ remote के लिए शुख चीज़ें ज़रूरी हैं कि इनके बारे में आपको detailed idea होना चाहिए about poultry ground कि किस जगें पे आप poultry बनाते हैं तो वहां पे आपको fresh air मिलेगा अच्छी जो है उनके लिए shelter मिल जाएगा इन सब चीजों को आपको idea होना चाहिए कि आप एक successful management क्या कर पाएं उसका कर पाएं ठीक है अगर बात करते है habitat of fall breeds की breeding and rearing of chicken chicken कैसे मिलता है तो poultry farming इस टाइम पर सबसे popular क्या है एक तरी से एक तरीके से आप कह सकते हैं industry क्योंकि लोग non-visitarians जो भी है वो chicken तो खाती ही खाते हैं ठीक है और एक्स भी बहुत popular है protein का source है तो लोग एक्स में जार्दे कंजियों करते हैं उसके लिए क्या है कि हमें poultry farming करने पड़ेगी जो natural आपके एक्स देने के लिए फॉल होती है वो इतना इतनी बड़ी population को तो पॉल्स प्रॉइड नहीं कर पाएगी तो उसके लिए present time में इसकी बहुत जादे नीड हो गए है poultry farming की तीक है तो थोड़ा सा poultry management के बारे में जानेंगे तो यहां में बोला गया है कि इसके successful management के लिए poultry के लिए कि ये ये चीज़ें require होती है चीज़ें जरूरी है जैसे कि इनको अच्छा proper shelter लब रहने के लिए घर shelter अच्छी होने चाहिए इनका habitat quality का मिलना चाहिए तभी आप बहुत अच्छा management इसका कर पाएंगे जो fouls होंगे बहुत अच्छे से grow कर पाएंगे और आपको अच्छी quality के chickens मिलेंगे अच्छी quality के eggs मिलेंगे तभी आपका जो management है अच्छा होने की वज़े से ये आपको benefit होगा ठीक है तो बात करें these should be protected from the enemies for obtaining maximum yield इनको enemies अपने दुस्मनों से भी प्रोटक्ट करना बहुत ज़रूरी है ताकि अब जादे से जादे maximum क्या करें eggs और chickens क्या करें इनसे obtained कर सके yield कर से ठीक है जो इनकी poultry के egg होते हैं उनको क्या किया जाता है कैप किया जाता है dry clean and properly ventilized किया जाता है और well lightning house में रखा जाता है ठीक है इन shelter को cool किया जाता है summer में और warm किया जाता है in winter मतलब ठंडी। में इनको क्या क्या जाता है? गरम रखा जाता है और गर्मियों में इनको क्या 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 जाता है? ठंडा रखा जाता है ताकि जो फाल्स है उनको बहुत अच्छा एंवाइर्hmenट मिल सके भात करें कि यहां की with soil कैसी होनी चाहिए तो basically यहां पर prefer किया जाता है कि sandy और gravel यह दो type के soil जो है good amount में use किया जाते हैं ठीक है जिससे कि जो floor हो वो covered रहता है ठीक है chopped straw, paddy husk और dry leaf ठीक है यहां पर उनके floor के उपर आपने मिट्टी डाला उसके बाद chopped straw मतलब जिसको की भूसा हिंदी में कहता है ठीक है paddy husk यानि कि जो आपके धानगी हों होते हैं उनकी जो part जो उनका बचा रह जाता है उससे क्या बनता है paddy का husk बनता है वो dry leaf डाले जाते हैं अब इनके shelter के अगर हम बात करते हैं तो shelter में क्या होता है कि fall should be kept from hot sun hot sun यानि कि सूरी की गर्मी से इसको दूर रखना चाहिए hot cold और wind से भी इसको क्या करना चाहिए heavy rain से इन सबसे बचाने के लिए क्या करना चाहिए कि इन सबसे बचाने के लिए इसे shrubs and trees जो है वहां पर provide किये जाने चाहिए ठीक है जो different age के falls होते हैं मतलब जैसे कोई छोटा है कोई बड़ा है तो उनको अलग-अलग separately अलग-अलग shelters में रखा जाना चाहिए मतलब अलग-अलग एक बना दीजिए आप यहां पर चोटे falls रहेंगे यहां पर बड़े falls रहेंगे उनको separately रखा जाना चाहिए ठीक है जो सेड्स हैं के यह बने होते हैं कि इसके cheap material जैसे की bamboo से straw से यह सब constructed होते हैं और ground से 3 feet उचे यह बनाये जाते हैं ठीक है आप सबने कहीं न कहीं poultry house जरूर देखा अपने आसपास में poultry house की बात करते हैं तो जो poultry house होते हैं यह wooden हो सकते हैं मतलब लकडियों के बने हो सकते हैं bricks यानि की इटों के बने हो सकते हैं या जो इनकी roof होती है वो metal जो आपने पतली-पतली चदर देखे होगी metals की आती है इनकी iron seats होती है इनके roof पे रखी जाती है ठीक है वो पतली-पतली poultry house should have open वरामदा इसका मतलब है कि अगर इस तरीके से आप poultry house बना रहे हैं तो यहां बीच में आप open place छोड़िए ताकि जो है यहां पर ventilation बहुत अच्छे से हो सके air का हावा का आधान प्रतान अच्छे से से मतलब है कि हावा का आधान प्रतान बहुत अच्छे से हो सके ताकि उनको अच्छा इंवार्मेंट में ठीक है house should be never be overcrowded इसको बहुत जादे भीड़ वाली जगहों में या बहुत जादे बंद जगहों पे नहीं रखना चाहिए ठीक है poultry house should be protected from rats, fox, cats, snakes and dogs आपको यस बात का ध्यान रखना होगा कि जो poultry house है उसे आप जो इनके enemies हैं जो falls को खा सकते जैसे rats हो गया, fox हो गया, cat हो गया, snake हो गया, dogs हो गया इनसे आपको keep away यानि कि दूर रखना चाहिए ठीक है shade should be cleaned daily, आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि जो इनके shade है, जहां पे छाया में रखा गया इनको वो daily clean किया जाए, drinking water भी इनका daily change किया जाए, कम से कम दिन में दो बार change किया जाए, एक दिन में दो बार change किया जाए food and feeding की बात करें, तो यहां पे इनको balanced quality का food material बहुत जरूरी होता है, और बहुत profitable होता है dairy farming में, अगर इनको balanced quality का food नहीं दिया जारा, तो आपके poultry farming का कोई मतलब नहीं क्योंकि अच्छी किस्म के जो है, आपके fouls नहीं होंगे, वो अच्छे अंडे नहीं देंगे, तो इस वज़े से इस सारी चीजें जरूरी है, जैसे कि ओट हो गया, मतर हो गया, ग्राम हो गया, चना, बीन्स, यह सब good food है, फाउल के लिए, wheat हो गया, jar हो गया, बाजरा, oil cake, oil cake से आप समझ सकते होंगे, जो आप तेल जब निकाला जाता है, तो उससे एक material solid निकलता है, इसको oil cake कहा जाता है, fish का meat also included in feed, थीक है, skim'd milk, skim'd milk का बहुत जादे use किया जाता है, skim'd milk ऐसा milk होता है, जिसमें से सारी fat को क्या कर दिया जा, remove कर दिया जा, fat remove को नूफ करने के बाद जो मिल्क बचता है उसे इसकिंड मिल्क का यूज किया दाता है बटर मिल्क करड का दही का mix with wheat wheat के साथ आप इसको mix करके बारली के साथ mix करके एक nutritive food के पॉर्म में दे सकते हैं इनके लिए बहुत अच्छा food होता बॉयल्ड पोटेटो ठीक है इसमें इकल पार्ट वीट या ब्राउन का डाल सकते हैं फाउस के लिए जो बहुत जादे हल्दी होता है दे skimmed milk is highly nutritive for young chick young chicks के लिए skimmed milk जिसे fat remove कर दिया है वो बहुत जादे healthy होता ठीक है the green food as fresh water sorry fresh tender grass garlic का lettuce का onion का garlic का आप समझ रहेंगे lesson का पकता lettuce जो आपके साग होते हैं के पते onion प्याज के पते यह सब क्या होते हैं uncooked होते हैं और इनके जो है जो leaves होते हैं वह बहुत जादे अच्छे होते हैं falls के लिए should be given offer some interval कुछ समय के बाद अब इनको दे सकते हैं cold season और rain at the time of mating cold season जो होता है और rainy season जो होता है इनके mating का time होता है इस time पर यह meeting करते हैं उसे fertilization के बाद यह एग प्रोड्यूस करते हैं ठीक है best diet की अगर हम बात करें तो best diet क्या है इनका best diet recommended for poultry by A.G. MacDonald एक थे scientist A.G. MacDonald उन्होंने बताया था example के लिए poultry research में की उन्हों पर बताया था इंडिया veterinary science जो है इसके spelling veterinary ठीक है veterinary science research institute इजत नगर यूपी में है यह बताया इन्होंने कि इस तरीके से यह कुछ पार्ट है जैसे कि अगर हम मेज की बात करें 20 parts ground की बात करें ground oat की 20 parts wheat की 40 parts अर्थ का nut meal और common salt यह सारे चीज़े यूज किये जाते हैं ठीक है अब हम थोड़ा सा breed of fall के बारे में जान लेते हैं कि कौन कौन से breed का generally use किया जाता है तो breed of false की बात करें तो selection of false breed should be based on object with which false are kept यह decide करने के लिए यह देखा जाता है कि किस object पर यह based है कुछ best variety हैं जैसे लैंक्सन, रॉक, ग्रामा, ऑस्ट्रेलॉप, रोडे, ससेर, चिप्तागॉंग, लेगॉन, अनकोना, मिनौरका और कैम्पाइन यह कुछ best breed हैं जो सबसे large size के यह क्या करते हैं produce काते हैं अब इसके disease and control के बारे में आगे के lecture में cover करेंगे आज के lecture में बस एतना ही उम्मीद करती हूं कि आपको यह lecture बहुत अच्छे से समझ में आया होगा तब तक के लिए पढ़ते रहे हैं बढ़ते रहे हैं thank you everyone